हेलो you guys, मैं हूं प्रीत, आप देख रहे हैं toys N Treats. मैं वापस आ चुका हूं एक नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में मैं Nerf Elite two point O Eagle Point R D eight को अनबॉक्स और review करूंगा और एक firing test भी करूंगा इसकी परफॉर्मेंस देखने के लिए। ये एक spring powered eight dart drum capacity का blaster है। इसका लुक एक स्नाइपर जैसा है। इसमें स्लैम fire मोड भी है। लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो और भी अच्छे कंटेंट के लिए। अब इसे अनबॉक्स करते हैं। Nerf Elite two point O Eagle Point R D eight, eight dart rotating drum. इसके darts नब्बे फीट तक जाते हैं। ये सोलह एलीट darts के साथ आती है। इसको आप चार तरह कस्टमाइज़ कर सकते हो। यह है स्कोप, यह है ड्रम और फिर यह है प्राइमिंग बोल्ट। यह है स्टोरेज एरिया। ये blaster scope, barrel, bolts, instructions और सोलह एलीट darts के साथ आता है। यह है इंस्ट्रक्शंस। अब इसका एक एक्सटर्नल ओवरव्यू करते हैं। यह है फ्रंट बैरल, यह है आयरन साइट, यह है रेल, इस पर आप स्कोप लगा सकते हैं। यह है स्लिंग अटैचमेंट पॉइंट, यह है अनरिमूवेबल स्टॉक, यह है स्टोरेज एरिया, यह है थंब टाइप ग्रिप और यह है ट्रिगर। ये एक और रेल है फ्लैश लाइट के लिए। यह है प्राइमिंग बोल्ट, यह है रोटेटिंग ड्रम, इसमें एट darts आते हैं। यह है फ्रंट फोर ग्रिप।
इसकी स्टोरेज कैपेसिटी एट darts है, चार darts दोनों तरफ। इसको सामने से लोड कर कर बोल्ट को प्राइम कीजिए और फिर एक बार ट्रिगर को दबाइए fire करने के लिए। यह है बैरल, ये इसके आयरन साइट है। ये ग्रिप का और एक पोर्शन है। इस पर भी एक रेल है, एक और फ्लैश लाइट या ग्रिप के लिए। और फिर यह है एक स्लिंग माउंट। इसको blaster पर लगाते ही दोनों आयरन साइट्स कंबाइन हो जाती है, दोनों ग्रिप भी कंबाइन हो जाती है। यह है स्कोप। ये ग्लास नहीं है, ये सिर्फ प्लास्टिक है, तो इसलिए ये जूम भी नहीं होता। ये भी सिर्फ लुक्स के लिए है। ये है darts. अब इसको fire करता है। इसको एलीट darts के साथ नॉर्मल मोड में fire करता है। अब इसको एलीट darts के साथ स्लैम fire मोड में fire करता है। अब इसको नॉर्मल मोड में accustrike darts के साथ fire करता है।
अब इसको accustrike darts के साथ स्लैम fire board में fire करता है। ये टू पॉइंट ओ blaster मुझे काफ़ी पसंद आया। ये काफ़ी smooth है और जैम भी नहीं करता। इसका स्नाइपर लुक इसको फ्यूचरिस्टिक लुक देता है। ये blaster एक नए स्कोप और बैरल के साथ भी आता है, इससे इसकी वैल्यू बढ़ जाती है। इसका कलर भी काफ़ी अच्छा है। ये एलीट darts के साथ तिहत्तर फीट पर सेकंड और accustrike darts के साथ बहत्तर फीट पर सेकंड तक fire कर सकता है। तो ये थी Nerf Elite two point O Eagle Point R D eight की Unboxing. आपको ये blaster कैसा लगा मुझे कमेंट्स में बताइए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर पसंद आई तो लाइक करना ना भूलें। अगली वीडियो के लिए बने रहे। Thanks for watching.
Live a lie.